Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है आज की क्लास, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पहले ही बता दूं, थोड़ा अटेंशन पे करिएगा क्लास में, ताकि आपको जो पूरा कॉन्सेप्ट मैं आज बताने वाली हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है वाक्यों को बनाने के लिए, तो आपको याद रहे ये कॉन्सेप्ट। ऐसे शब्द बताऊंगी जिनके बिना आप वाक्य नहीं बना सकते। इन शब्दों का होना वाक्य में ज़रूरी है और आपको इनका मतलब, इनका इस्तेमाल जानना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप वाक्य बना पाएंगे, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको ज़रूर पता लग जाए। आप सीधे सीधे जो है क्लास मतलब चैनल पर आके भी क्लासेस को देख सकते हैं, क्योंकि क्लासेस रोज आती हैं, तो इस बात का ध्यान रखें। इसके अलावा आप सीधे सीधे टेलीग्राम से भी हमारे हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप इस लिंक के जरिए जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पर। आप इस नंबर को अपने फ़ोन पर सेव करके टेलीग्राम के जरिए जुड़ सकते हैं। आप टेलीग्राम ऐप पर जा करके सीधे सीधे बी बैंकर लिख करके भी हमारे को ज्वाइन कर सकते हैं, हमारी books, e books, paid courses के बारे में जानने के लिए और हमारी डेली की क्लासेस को सीधे अपने मोबाइल तक पाने के लिए। तो do join on Telegram. Telegram पर जाइए, ज्वाइन कर लीजिए, तो आपको बहुत बेनिफिट्स होंगे। चलिए शुरू करें आज की क्लास। सबसे पहला जो शब्द है हमारे पास वो है माई, एम वाई माई, जिसका मतलब होता है मेरा या मेरी। ये डिपेंड करता है कि आप आ, किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। माई का मतलब मेरा या मेरी। जैसे उदाहरण के तौर पर यह मेरी कार है, दिस इज माई कार. तो अब समझिए यहाँ पर क्या हो रहा है, जब आप मेरा कह रहे हैं या आप मेरी कह रहे हैं, ये डिपेंड कर रहा है कि जिस टॉपिक के ऊपर आप बात कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण में हम लोग बात कर रहे हैं गाड़ी के बारे में, कार के बारे में, ठीक है। तो चाहे ये बात लड़का बोले, चाहे ये बात लड़की बोले, वो यह मेरी कार है, दिस इज माई कार ही बोलेगा या बोलेगी। अगर यहाँ पर बात मोबाइल की हो रही होती कि ये मेरा मोबाइल है, तो चाहे ये बात लड़का बोले या लड़की बोले, ये यही बात हो जाती कि ये मेरा मोबाइल है, दिस इज माई मोबाइल. याद रहेगा मेरा मेरी वाला कॉन्सेप्ट। मैंने देखा है स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो आप कंफ्यूज ना होइए। अगला शब्द है आई। आई का मतलब होता है मैं, और आपको दो तरीके का इस्तेमाल बताऊंगी। आई का मतलब होता है मैं, तो उदाहरण के तौर पर मैं बाजार जा रहा हूं, I am going to the market. मैं बाजार जा रहा हूं, I am going to the market. इसके अलावा मैं एक डॉक्टर हूं, आई एम अ डॉक्टर. मैं एक डॉक्टर हूं, आई एम अ डॉक्टर.
अगला शब्द है आवर, जिसका मतलब होता है हमारा। आवर का मतलब क्या होता है? हमारा। यह हमारा घर है, दिस इज आवर हाउस. यह हमारा घर है, दिस इज आवर हाउस. यह घर हमारा है, तो दिस हाउस इज आवर्स. शब्द देखिए यहाँ पर बदल गया, शब्द हो गया आवर्स। इसके पहले वाले में क्या था? आवर था, सिर्फ क्या था? ओ यू आर आवर. अब क्या है? आवर्स, एस लगा हुआ है। इसका इस्तेमाल थोड़ा सा अलग हो जाता है। ये possessive के, possessive के कैटेगरी में आता है और ये जब आप अपने वाक्य में इस्तेमाल करते हैं तो ये पॉजिटिवनेस को शो करता है। तो यह घर हमारा है, दिस हाउस इज आवर्स, मतलब ज्यादा से ज्यादा मालिकाना हक के ऊपर प्रेशर डाल करके जब आप किसी वाक्य को बोल रहे हैं तब आप इस शब्द का इस्तेमाल करेंगे। अगला शब्द है वी। वी का मतलब होता है हम, हम लोग, हम सब। जी हाँ, इन तीनों ही शब्दों की जगह पर आप वी का इस्तेमाल कर सकते हैं, डब्ल्यू ई वी। हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, वी आर प्लेइंग क्रिकेट. हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, वी आर प्लेइंग क्रिकेट. हम लोग कलाकार, हम कलाकार हैं, वी आर आर्टिस्ट्स. हम कलाकार हैं, वी आर आर्टिस्ट. तो हमने मतलब हम, हम लोग, हम सब, इन तीनों ही शब्दों के जगह पर, इन तीनों ही शब्दों के अनुवाद पर आपको डब्ल्यू ई वी का इस्तेमाल करना है। अगला है योर का मतलब होता है तुम्हारा, आपका, तेरा, तुम्हारी, इस तरीके से इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो तुम्हारा नाम क्या है, व्हाट इज योर नेम. तुम्हारा नाम क्या है, व्हाट इज योर नेम. अगर यहाँ पर रहता कि आपका नाम क्या है तो यहाँ पर भी हो जाता व्हाट इज योर नेम, क्योंकि योर जो शब्द है वो किसके लिए है, तुम्हारा, आपका, आपकी, तेरा, तेरी, तुम्हारी, इन सब के जगह पर योर का इस्तेमाल होगा, ठीक है। अगला शब्द है योर्स। देखिए योर के साथ यहाँ पे एस लगा हुआ है, बन जा रहा है योर्स। मतलब क्या है, मतलब तुम्हारा, आपका, तेरा, इस तरीके से इस्तेमाल होता है। जैसे यह बैग तुम्हारा है, दिस बैग इज योर्स. फर्क क्या है भाई दोनों में? दोनों में फर्क इतना सा ही है कि ये पॉजिटिवनेस को दिखाता है, यानी कि मालिकाना हक ज्यादा एम्फेसाइज करके दिखाता है, ज्यादा जोर डाल करके दिखाता है। तो आप वहां पर योर्स का इस्तेमाल करेंगे जो मालिकाना हक बताता हो। ये बैग तुम्हारा है, दिस बैग इज योर्स, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। यू, यू शब्द का अर्थ होता है तुम, आप, तू। इन तीनों ही शब्दों की जगह पर आप जब इसका अनुवाद करेंगे तो यू शब्द का ही इस्तेमाल करेंगे। सीधी सी बात है, हिंदी में हमारे पास तीन शब्द हैं। आप दोस्त वगैरह को तू तड़ाक से बात करते हैं, अपने छोटों को तुम कह करके बुलाते हैं, अजनबी को या बड़े को आप कहते हैं हिंदी में। लेकिन अंग्रेजी में हमारे पास एक ही शब्द है, दैट इज यू. तो यू का इस्तेमाल आप कर सकते हैं तुम के जगह पर, आप के जगह पर, तू के जगह पर। कैसे इस्तेमाल करेंगे? आप कैसे हैं, हाउ आर यू.
कह लीजिए तुम कैसे हो, हाउ आर यू। कह लीजिए तू कैसा है, अगेन हाउ आर यू। ठीक है, बात साफ है। आप जा रहे हैं, यू आर गोइंग। तुम जा रहे हो, यू आर गोइंग। तू जा रहा है, यू आर गोइंग। तीनों के ही जगह पर यू का इस्तेमाल आप करेंगे। इसके अलावा यू का इस्तेमाल जो है आप तुम लोग, आप लोग, तुम सब, इनके जगह पर भी होता है। किसके जगह पर? तुम लोग, आप लोग, तुम सब, है ना। इसके जगह इसका अनुवाद भी जब होगा, ये अगर शब्द आपको मिले हिंदी वाक्य में, इसका अनुवाद भी जब आप करेंगे तो आप यू का ही इस्तेमाल करेंगे। जैसे आप सब जा सकते हैं, यू ऑल कैन गो। आप सब जा सकते हैं, यू ऑल कैन गो। तुम सब जा सकते हो, यू ऑल कैन गो। तुम लोग जा सकते हो, यू गाइज कैन गो। ठीक है, चलिए बढ़े आगे अगले शब्द की तरफ। अगला शब्द है him, H I am him, जिसका अर्थ होता है उसे या उसको। क्या अर्थ होता है? उसे या उसको। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि हिम का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ पुरुष के लिए होगा, यानी कि मेल मेंबर के लिए। जब आप किसी पुरुष के बारे में बात कर रहे हैं, जब आप किसी लड़के के बारे में बात कर रहे हैं, आदमी के बारे में बात कर रहे हैं, बेसिकली मेल मेंबर्स यानी कि पुरुष के बारे में जब आप बात कर रहे हैं तो आप हिम शब्द का इस्तेमाल करेंगे। उसे बुलाओ, कॉल हिम। उसे बुलाओ, कॉल हिम। उसको बुलाओ, कॉल हिम। देखिए हिंदी वाले वाक्य में तो आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि आप किसी मेल की बात कर रहे हैं या फीमेल की बात कर रहे हैं, लेकिन इंग्लिश में जब भी आप कॉल हिम करेंगे इस्तेमाल तो ये साफ हो जाएगा कि आप किसी मेल मेंबर यानी कि किसी पुरुष के बारे में बात कर रहे हैं। अगला शब्द है ही। ही का मतलब होता है वह या उसे, वह या उसे। लेकिन यह भी इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर के लिए होगा, यानी कि पुरुष के लिए इस्तेमाल होगा। वह जा रहा है, ही इज गोइंग. यहाँ पे तो हिंदी वाक्य में साफ है कि आपको समझ आ जा रहा है पढ़ के कि वह जा रहा है, तो जैसे ही जा रहा है का इस्तेमाल हुआ तो हमें साफ हो गया कि किसी पुरुष के बारे में बात हो रही है। अनुवाद करते वक्त अंग्रेजी में ही शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो ये समझ आएगा कि किसी पुरुष के बारे में बात हो रही है। ही इज गोइंग, वह जा रहा है, ही इज गोइंग. वह एक पेंटर है, ही इज अ पेंटर.
वह एक पेंटर है, he is a painter. बढ़ते हैं आगे, अगला शब्द है his, H I S his, जिसका मतलब होता है उसका या उसकी। क्या मतलब होता है? उसका या उसकी। हिंदी वाक्य में जब भी उसका या उसकी रहेगा तो हिज का इस्तेमाल होगा, लेकिन ये डिपेंड करता है कि वाक्य में मेल की बात हो रही है कि फीमेल की बात हो रही है। अगर किसी पुरुष की बात हो रही है यानी कि मेल की बात हो रही है तो हिज शब्द का इस्तेमाल होगा, एच I S his. यह उसका घर है, दिस इज हिज हाउस. यह उसका घर है, दिस इज हिज हाउस. तो ये साफ हो गया, जैसे ही आपने हिज का इस्तेमाल किया तो ये साफ हो गया किसी मेल मेंबर की बात कर रहे हैं। अगला शब्द है हर, एच ई आर हर, जिसका अर्थ होता है उसे या उसको, लेकिन इसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ फीमेल के लिए यानी कि महिला के लिए होता है। उसे बुलाओ, कॉल हर। जैसे ही आपने कॉल हर शब्द का इस्तेमाल किया तो यहां पर साफ हो गया किसी आप फीमेल की बात कर रहे हैं, किसी महिला की बात कर रहे हैं, ठीक है। हर का अर्थ जो है उसका या उसकी के तौर पर भी होता है। किसके तौर पर? उसका या उसकी के तौर पर भी हर शब्द का इस्तेमाल होता है। हर का इस्तेमाल जो है वो सिर्फ और सिर्फ फीमेल के लिए करेंगे, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूं। लेकिन इसका अर्थ जो है उसे, उसको, उसका, उसकी, इन चारों के जगह पर होता है शब्द हर का इस्तेमाल। यह उसकी कार है, दिस इज हर कार. यह उसकी कार है, दिस इज हर कार. तो जैसे ही आपने कहा दिस इज हर कार, साफ हो गया कि किसी महिला यानी कि किसी फीमेल की बात हो रही है। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है हर्स। हर जो शब्द है उसके साथ एस लगा हुआ है, बन जाता है हर्स, जिसका मतलब होता है उसका या उसकी। और ये भी ऑब्वियस सी बात है फीमेल यानी कि महिला के लिए इस्तेमाल होगा। जैसे यह उसका है, दिस इज हर्स. तो हमने यहाँ पर हमारे पास जब हर शब्द है तो हर्स का इस्तेमाल क्यों किया? सीधी सी बात है, हर्स शब्द का इस्तेमाल मालिकाना हक को ज्यादा दिखाने के लिए किया जाता है। तो यह उसका है, दिस इज हर्स, तो पॉजिटिवनेस दिखा रहा है ये, ठीक है। शी, शी का मतलब होता है वह या उसे, और ये इस्तेमाल होता है फीमेल के लिए। किसके लिए? फीमेल के लिए, महिला के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे वह जा रही है, शी इज गोइंग. तो यहां पर हिंदी वाक्य में पढ़ के तो आपको समझ आ गया होगा कि वह जा रही है, कि यहां पर किसी महिला की बात हो रही है। अंग्रेजी में जब आप अनुवाद करेंगे तो इसका अनुवाद करने के लिए आपको शी शब्द का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ताकि ये पता चले कि किसी महिला के बारे में बात हो रही है। वह जा रही है, शी इज गोइंग.
वह एक इंजीनियर है। अब इस वाक्य को पढ़ के आपको ये समझ नहीं आ रहा होगा किसी मेल की बात हो रही है कि फीमेल की बात हो रही है, लेकिन जैसे ही आप इसका अनुवाद करेंगे, शी इज एन इंजीनियर, वह एक इंजीनियर है, शी इज एन इंजीनियर, मतलब फीमेल की बात हो रही है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर शी शब्द का इस्तेमाल किया, राइट। बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है इट, आई टी इट, जिसका मतलब होता है यह। क्या मतलब होता है? यह। यह के तौर पर ही इस्तेमाल होता है। यह संभव है, इट इज पॉसिबल। यह संभव है, इट इज पॉसिबल। यह पुराना है, इट इज ओल्ड। यह पुराना है, इट इज ओल्ड। आगे बढ़ते हैं, आई टी के साथ एस लगा हुआ है, बन जा रहा है इट्स। क्या बन जा रहा है? इट्स। लेकिन ध्यान दीजिएगा, इस आई टी और एस के ऊपर में अपॉस्ट्रॉफी नहीं लगी हुई है। अपॉस्ट्रॉफी किसको कहते हैं? अगर आपने अभी तक पंक्चुएशन वाली क्लास नहीं अटेंड की है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए, नहीं तो आप ऐसे नॉर्मली सर्च करके भी पंक्चुएशन वाली क्लास जो करा रखी है मैंने, उसको जाके अटेंड करिए और देखिए कि पंक्चुएशन मार्क्स का क्या इंपॉर्टेंस है और कहाँ-कहाँ इस्तेमाल होता है। बेसिक है, जानना जरूरी है, ठीक है। अच्छा देखिए, यहाँ पर इट्स के बीच में अपॉस्ट्रॉफी नहीं लगा हुआ है। अपॉस्ट्रॉफी क्या होता है? ऊपर में जो कॉमा लगता है ना, आपने देखा होगा, जैसे कई बार आप लोग डोंट लिखते हैं तो डी ओ एन ऊपर में कॉमा फिर टी लगाते हैं। उस ऊपर वाले कॉमे को, मतलब ये तो एक आम लैंग्वेज की बात हो रही है, ऊपर वाले कॉमे का जो सही नाम है वो है अपॉस्ट्रॉफी। क्या नाम है? अपॉस्ट्रॉफी, ठीक है। अब अपॉस्ट्रॉफी के बाद एस लगा दीजिए तो अपॉस्ट्रॉफी एस हो गया, राइट। तो इट यहाँ पर अपॉस्ट्रॉफी एस नहीं लगा हुआ है, जिसके वजह से इसका अर्थ हो जाता है इसका। क्या अर्थ हो जाता है? इसका। उदाहरण देखिए, इसका रंग अच्छा है, इट्स कलर इज नाइस। इसका रंग अच्छा है, इट्स कलर इज नाइस। मतलब किसी एक पर्टिकुलर चीज की आप बात कर रहे हैं कि इस पर्टिकुलर चीज का कलर जो है ना वो बढ़िया है, अच्छा है, है ना, इट्स कलर इज नाइस। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है आई टी, ऊपर में अपॉस्ट्रोफी लगा हुआ है, उसके बाद एस लगा हुआ है, तो ये बन जाता है इट्स। क्या बन जाता है? इट्स। इसी को टूट करके, यही टूट करके बनता है इट इज, ठीक है, जिसका अर्थ होता है यह है। यह है मतलब करंट सिचुएशन की बात हो रही है कि मतलब ऐसा है, है ना। जैसे बारिश हो रही है, इट्स रेनिंग। अभी के बारे में आप बात कर रहे हैं कि बारिश हो रही है, यह है मतलब बारिश हो रही है, तो इट्स रेनिंग।
साफ हो गई बात, चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है शब्द their, T H E I R, their. मैंने आपको हमेशा बताया है अंग्रेजी में हमारे पास दो तरह के देयर हैं, T H E I R और T H E R E. पर यहां पर जिस देयर की बात हो रही है ये किसी की बिलोंगिंग की बात करता है। जैसे T H E I R वाला जो देयर होता है वो उनका, इसका अर्थ होता है उनका, किसी के बिलोंगिंग की बात कर रहे हैं। यह उनका घर है, मतलब किसी के बारे में आप बोल रहे हैं, किसी को, किसी को आप ऐसे दिखा करके बोलेंगे कि ये उनका घर है, तो ये आप उनकी बिलोंगिंग, मतलब उनसे जो चीज बिलोंग करती है, जो चीज उनकी है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, राइट। तो यह उनका घर है, दिस इज देयर हाउस. तो यहां पर T H E I R वाला देयर यूज होगा। याद रखिएगा जब भी आप किसी के बिलोंगिंग की बात करेंगे तो T H E I R वाला देयर यूज होगा, याद रहेगा। यह उनका घर है, दिस इज देयर हाउस. अगला है देयर्स, मतलब T H E I R their के साथ एस लगा हुआ है, बन गया देयर्स। क्या हो गया? उनका, अर्थ जो है वही रहा, उनका। यह फैसला उनका है, दिस डिसीजन इज देयर्स. यह फैसला उनका है, दिस डिसीजन इज देयर्स. क्या फर्क है दोनों में? अगेन से मालिकाना हक दिखाता हुआ ये देयर्स का इस्तेमाल है, मतलब किसी एक पर्टिकुलर डिसीजन पे जो मतलब जो डिसीजन है वो सामने वाले का है, उनका है, मतलब ये मालिकाना हक को जो है एम्फेसाइज कर रहा है, ज्यादा जोर डाल रहा है कि ये उनका डिसीजन है, है ना, ये फैसला उनका है, दिस डिसीजन इज देयर्स, मतलब मालिकाना हक, पॉजिटिवनेस ज्यादा दिखाने के लिए देयर्स का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है वे, वे लोग, वे सब, ये लोग, जिसका जगह पर आप इस्तेमाल करेंगे शब्द दे का, T H E Y दे का। तो दे का मतलब क्या हुआ? वे, वे लोग, वे सब, ये लोग। इन सारे जग, शब्दों के जगह पर आप दे का इस्तेमाल कर सकते हैं। वे जा रहे हैं, दे आर गोइंग. वे जा रहे हैं, दे आर गोइंग. वे ईमानदार हैं, दे आर ऑनेस्ट. वे ईमानदार हैं, दे आर ऑनेस्ट. साफ हो गई बात यहां तक। चलिए अब इन सब का ना एक क्विक सा रिवीजन करते हैं। जितने भी शब्द मैंने आपको कराए उनका एक क्विक सा रिवीजन करते हैं, एक मतलब एट ए ग्लांस, ताकि आपको समझ आ जाए कि आखिर हमने आज पूरे क्लास में क्या पढ़ा। सबसे पहले जब भी आप बात करें फर्स्ट पर्सन की, वहां पर सिंगुलर में हमेशा आई, जिसका मतलब होता है मैं, इसका इस्तेमाल होगा। माई, जिसका मतलब होता है मेरा, मेरी, इसका इस्तेमाल होगा।
प्लूरल में वी यानी कि हम, हम लोग, हम सब का इस्तेमाल होगा। आवर हमारा, हमारी का इस्तेमाल होगा। आवर्स हमारा, हमारी का इस्तेमाल होगा। साफ हो गई बात। आगे बढ़ते हैं। सेकंड पर्सन की जब भी हम लोग बात करेंगे तो सिंगुलर में यू का इस्तेमाल होगा, जिसका मतलब होता है तुम, आप, तू। योर का इस्तेमाल करेंगे, जिसका मतलब होता है तुम्हारा, तुम्हारी, आपका, आपकी, तेरा, तेरी। यू का इस्तेमाल करेंगे, जिसका अर्थ होता है तुम लोग, आप लोग, तुम सब। और प्लूरल की जब भी आप बात करेंगे तो योर्स यानी कि तुम्हारा, योर्स मतलब मालिकाना हक जो है ये ज्यादा दिखाएगा। थर्ड पर्सन की जब भी आप बात करेंगे तो यहां पर ही है ना, ही का अर्थ है वह या उसे, जो कि मेल मेंबर के लिए इस्तेमाल होगा, ध्यान रखिए। शी जिसका अर्थ है वह या उसे, ये फीमेल यानी कि महिला के लिए इस्तेमाल होगा। यहाँ पे जो एम लिखा हुआ है वो मेल को डिनोट कर रहा है, जो एफ लिखा हुआ है वो फीमेल को डिनोट कर रहा है। अगला है इट जिसका मतलब होता है यह, फिर इट्स जिसका मतलब होता है इसका, दे मतलब वे, वे लोग, वे सब, ये लोग। इसके अलावा हिम यानी कि उसे या उसको, जो कि मेल मेंबर के लिए इस्तेमाल होगा। हर उसे या उसको, जो कि फीमेल के लिए इस्तेमाल होगा। हर्स जिसका मतलब होता है उसका या उसकी, इसके लिए इस्तेमाल होगा, लेकिन हर्स जो है वो फीमेल यानी कि महिला के लिए ही इस्तेमाल होगा। हिज मतलब होता है उसका या उसकी, लेकिन इस्तेमाल मेल के लिए होगा। हर जिसका अर्थ होता है उसका या उसकी, लेकिन इसका इस्तेमाल भी फीमेल यानी कि महिला के लिए होगा। इसके अलावा थर्ड पर्सन प्लूरल की अगर हम लोग बात करें तो देयर में उनका इस्तेमाल होगा, मतलब देयर मतलब उनका, ये इस्तेमाल होगा। देयर्स मतलब उनका, अगेन से ये पॉजिटिवनेस यानी कि मालिकाना हक दिखाएगा, इसका इस्तेमाल होगा। तो एट ए ग्लांस हमने रिवीजन कर लिया कि हमने पूरे क्लास में क्या पढ़ा, और इन शब्दों का इस्तेमाल के बिना आप वाक्य नहीं बना सकते, ये बात आप याद रखिए। तो इन शब्दों को जो है याद करना, इनका मतलब समझना, इनका इस्तेमाल समझना बहुत बहुत ज़रूरी है। मैं आपको हमेशा वैसे ही क्लासेस कराती हूँ जो आपको वाकई में काम आएंगी वाइल कॉन्वर्सेटिंग। किसी के साथ अगर आप बात करेंगे, किसी के साथ कॉन्वर्सेशन करेंगे तो इन शब्दों का इस्तेमाल ही होगा। तो ये क्लास जो है आपको पता ही है कितनी इंपॉर्टेंट है। तो ये आज की क्लास थी, उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई है जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि मैम क्लास बहुत अच्छी लगी, क्लास आपको समझ आ गई है। लिख के मुझे बताइए कि मैम पूरी क्लास समझ आ गई है ना। जल्दी से कमेंट करिए और लाइक कर दीजिए क्लास को, नहीं किया है तो मुझे पता है आप लोग पहले ही कर देते हैं, पर फिर भी कर दीजिए लाइक अगर अभी तक नहीं किया है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। बेल नोटिफिकेशन सब्सक्राइब करते वक्त जरूर दबा लीजिएगा, तो आपको क्लासेस जो हैं वो रेगुलर मिला करेंगी। इसके अलावा आप हमारी क्लासेस को अपनी सारी सोशल मीडिया हैंडल्स पर शेयर किया करिए, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग हमेशा बताती हूँ, तो ज़रा दूसरों की केयर करिए, क्लासेस को शेयर करिए अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, आप जहां पर भी हैं, जिस भी सोशल मीडिया पे हैं, आप क्लासेस को शेयर किया करिए, ताकि नॉलेज जो है ना वो बांटने से बढ़ती है। तो बांटिए भाई, नॉलेज शेयर करिए, है ना, क्लासेस को शेयर कर दिया कीजिए। इसके अलावा आप टेलीग्राम के जरिए ज़रूर जुड़ जाइए, हमारी फ्री कोर्सेज के एक्सेस जो है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। ई बुक्स के बारे में पता भी आपको टेलीग्राम पर चलेगा, जैसे कि बेसिक प्लस स्पोकन इंग्लिश की कोर्स जो है वो फ्री है, इसकी ई बुक अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स भी फ्री है, लेकिन अगर इसकी ई बुक चाहिए तो टेलीग्राम पर आ जाइए। कोर्स के लिए भी आपको टेलीग्राम पर ही आना पड़ेगा। इन तीनों किताबों के बारे में जानना चाहते हैं तो भी टेलीग्राम पर आ जाइए। इसके अलावा आप अगर हमारी किसी भी पेड कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहे वो प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का कोर्स हो, चाहे वो बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स हो, चाहे वो बेसिक इंग्लिश ग्रामर छोटे बच्चों के लिए हो, चाहे वो बेसिक इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग हो स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए जिनको राइटिंग की सेक्शन आती है, जैसे ऐसे writing, debate writing, letter writing, notice writing, ये वाली, और बेसिक ग्रामर तो भाई इंपॉर्टेंट है ही, इसकी वाली बैच हो, या फिर हो प्रीमियम कॉम्पिटिटिव इंग्लिश कोर्स वाली बैच जिसमें आप किसी भी अगर ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है तो ये कोर्स आप ही के लिए है। पूरी सिलेबस कवर कराई जाती है, लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस कराए जाते हैं और क्या नहीं, मतलब पूरी की पूरी सिलेबस आपकी कवर कराई जाती है। तो टेंशन तो बिल्कुल नहीं लेना है कि इसमें मतलब इस कोर्स को करने के बाद क्या होगा, आप बहुत अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो इसकी जानकारी भी जो है ना, इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है या हमारे किसी भी पेड कोर्स की अगली बैच कब शुरू हो रही है, इसकी जानकारी आप टेलीग्राम पर प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आप मैसेज कर दीजिए कोर्स का नाम लिख करके, तो आपको हमारे प्रतिनिधि आपसे, आपसे रिवर्ट करेंगे, मतलब आपसे बात करेंगे या आप तक पहुंचेंगे। ऐसे मैसेज करने के बाद 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। साफ हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.